नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकितापाल ब्योडिंगी शुरुवात करते हैं मुखिमंत्री भजनलाल शर्मा सोंवार को सहयुक्त वाल्मी की श्रमिक संद द्वारा आयोजित स्वागत समहरों में शामिल हुए हैं जहां उन्होंने संबोधित करते हुए कहा कि राज सरकार ने नगरी निकायों में होने वाली करीब 24,000 सफाई कर्मचारियों की भरती में सफाई कर्मियों की मांगों और सुझावों के अनरूप संशोधन कर नियमों का सरली करण किया है लोटरी के माध्यum से पारदर्शी तरीके से भरती का काम किया जा रहा है मुक्यमंत्री ने कहा कि सफाई कर्मियों को उनका ये हक पहले ही मिल जाना चाहिए था लेकिन पूल बरती सरकार ने इन भरतियों को अटकाने, लटकाने और भटकाने का काम किया है और इससे पहले भी 2018 में हमारी ही सरकार ने 21,000 से अधिक पदों पर सफाई कर्णियों की भर्ती की थी राजधानी जैपुर में स्वागत समहारो का आयुजन किया किया है जिसमें मुक्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा की सफाई कर्णियों की राष्ट निर्माण में एहम भूमिका है और वे हमें बिमार्णियों और गंदियी से बचा कर स्वक्ष और स्वस्थ वातावरण बनाने में महतपूर योगदान देते हैं और ने कहा के सफाई कर्णियों की सुरक्षा, सम्मान और कल्यार राष्ट सरकार के प्राथ्मिक्ता और जिम्मेदारी है मुख्यमंत्री शर्मा स्वमवार को सयुक्त वाल्वी की श्रमिक संद्ध द्वारा आयोजित स्वागत सम्हारों को संबोधित करते हुए क्या कुछ कहा है आपको सुनाते हैं पूर मंद्री माल्वी नगर से विदायक सम्मानिय काली चरंजी सराब साथ हमारे आदर्श नगर के प्रित्याशी भाई रभी नईयर जी हमारी महापौर ग्रेटर नगर निगम की श्रीमती सोम्या गुर्जर जी महापौर हेरिटेज श्रीमती कुसुम यादव जी हमारे उप महापौर ग्रेटर पुनीत करणाव जी श्री अमर्चिन जी विश्नोई साथ सुनील जी महरास जी अध्यक सहयूद बाल्वी की सभाई श्रम संग नंद किसोर जी रडोरिय साथ पूर प्रदान सुरेश कल्याणी जी पूर प्रदान सिफ्चरन डंडोतिया जी डाक्टर कैलास किसान लोहरा जी प्रदेश अत्यक सफाई उनियन मैश बाल्मीकी जी सर्पंच सत्तनारां जी राष्टी अत्यक सफाई उनियन चरणदाज जी महराच बावुलाग राणा जी अत्यक जिराना समाच मनोग चोहां जी महमंत्री सफाई उनियन राजकुमार सिर्जया जी देलपे उनियन कोटा विकाज नर्वाज जी अमर्तन कोठारी जी कमंचन जी अमारे किस्नमों जी महमंत्री कुलवंजी और मंद्पर राजमान समी, नीदागर्ण और मेरे सामने वटे मेरे बाई और मैंव सबसे पहले तो मैं आप समी का अवरेंnar करता हूं बंदर करता हूं आप समी को मैंदर करता हूं यह काट्रक्रम ऐसा कार्क्रम है की आप लोग कापी समय से मेरे को इस कार्क्रम है आमन्तिक करने के लिए सम्मान करने के लिए बुला रहे हैं लेकिन मुझे पता है कि आप लोग जिस तरह से समास सेवा का काम करते हैं आप अपने दायत का निर्वेंद करते हैं मुझे लगता है कि मुझे आप लोगों का सम्मान करना चाहिए मित्रों क्योंकि अगर इस देश के अंदर अगर मीमारी को दूर लगना है सोच को रहना है तो सभाई बहुत आवश्चक होती है और मैं धन्दबाद देना चाहता हूं देश से अससी पुर्दान मंत्री नरेत्र मोधी जी को उन्होंने स्वक्षता अव्यान दो अक्टूबर दोजार तोबे से प्रारम किया था और वो पूरे देश के अंदर ये जंदर का अव्यान बन गया है और इस अव्यान के दोरा मैं कह सकता हूं कि उन बीमारियों से और गंदगी से बचाने का काम मेरे राश्च निर्मान में योगदान अगर किसी का है तो वो समसे पहले आप लोगों का है आप लोगों का है और आप से देखा होगा मानी काली चर्णी सराब के रहे थे कि भार्टी जंचा पार्टी का और पार्टी की समाज का ये नाता है और मैं आप से कहना चाहता हूं आज 21 अक्तूबर है और ये 21 अक्तूबर ये जंचंग की इस्थापना का दिवस है जब भार्टी जंचा पार्टी जंचंग के नाम से एक नाजश्तियन गल बना था आज 21 सफ्टूबर 1991 को आजको 21 सफ्टूबर है और उससे में बाद्मी की समाज के बहुत बड़ा योगदान था उस कार्णी में हमारे बाद्मी की समाज के भाई थे और उन्होंने देश के जर्माद के लिए देश के विकास के लिए काम किया था मैं आपसे कहना जाता हूं कि आपने जो एक प्रेशी एसासी प्रदान मंत्री नरें द्रमोधी जीने इसे जो प्रण लिया था उस प्रण को आङे बढ़ाने का काम लिए कि नागंदगी करने देंगे, नागंदगी करेंगे, और हम स्वक्स्ता के पार बातमण बनाते हुए, देश के हर ब्रक्ति को, हर नागरी को स्वस्त रखेंगे, मस्त रखेंगे, उस काम को आप आगे बढ़ाने का काम कर रहा हैं. एक पूरे देश के अंदर यहां सफ़ाय प्याँ तो कि देश हो दोसी प्रJन मतरी नयिया, यह जना उलन बन गया। और इसको पुरे देश के अंदर अपार समगतन भी मिला है। देश में स्वक्षता की संस्क्रिटी के विकास के लिए हम सब देश देशोची प्रदान मंतरी नरिंदर मोधी जी के आवाली है। और आपने देखा हूंगा देश के स्वक्षता प्रदान मंतरी नरिंदर मोधी जी जी आविलाबाद के अंदर कुम लगा था। और कुम के अंदर 25-300 लोग आये थे। और उसको मुखे समापन के बाद हमारे देश के सुच्छी प्रदान मंद्री नर्यत नर्मोजी जी ने और हमारे सभी वालमी की भाई उन सफाई कर्मियों को सवागत और सम्भान किया था उनके इत्रण पखार करके उनको सम्भान देने का काम किया मैं आप से क्याना चाताओ मिरे भाई अवाई हम रहीं कि हमसाद इस बात को जानते हैं कि देश के झिर्माण में अगर सुच्छा अगर किसी का यूग दान है तो वो हमारा पाजमी की समाज है हमारा पाजमी की की भाई है और आज भी मैं कहना चाहता हूँ कि जिस तरफ चे हमारा ये समाज दिन रात मेहनत करके देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है, समाज में आगे आकर के जिस तरह का काम कर रहा है, वो आपके सामने है, मैं कहना चाहता हूँ कि आप हमेशा जिस तरह से काम करते हैं और ये समाज हर काम में आगे रहता है, और मैं कहना चाहता हूँ, आपको सहर में रहते हैं लेकि मिरे गाउंगे, बाई मियां पेड़े हमें गाउं से जो आते हैं अगर गाउं में सबसे पहले अगर पुलाया जाता है सबसे पहले सम्मान किया जाता है तो मेरे बादमी जी भाई का किया जाता है क्योंकि यह हमारी संस्क्रिती है यह हमारी संस्क्रिती है और उस संजगीती में यह है कि हम हमारे हभाई का संबान करते हुए से आगे बढ़ाने का काम करें मैं हमारे संब्धान निर्मता बावा साथ इम्रावमेट करदी को भी याद करना चाता हूं मैं कल ही लंदन चे आया हूं मैं लंदन गया था मैं बावा साथ के राव इस सिछशा किरें थी मैं उस उनके ऊस इस्थान पर गया था किंग हेंडि रोड इस्थित्यु आद्यासित अम्णेटर हाउस में वह हमाग गया था और मैंने वह देखा कि बावा साथ किस मेहनत के साथ वहां पढ़ाई की और हमारे सम्मधान का दर्मार किया आज हमारा देश बाबा साव के पताई हुए लाज के परतर स्था है मैंने जाकर कि मां उनके उस अध्यान कक्ष में उनको कुस्पांजरी वियार्टिक की मैंने उनका वो अध्यान बूम में देखा और मैंने क्योंकि उसके पीज़े दैस्ट रेल्वे इस्टेशन था है मैं पीछए निकल गर के देखा कि बाबा साब वहां से जब रेलवे की गाली आती तब और वन्हों को ने मेरे को बताया वाबा साथ रेश्वे की गाली आती थी तो अपने पढ़ाई करने के लिए उससे रेलवे से जाते थे विलकों नज्च्टीक में इस्टेशन हैं और उन्होंने इस तरह से देश का सम्मान पढ़ाने का काम किया, देश के दर्माने में उनका योग्दान है, मैं आज उनको भी सिरता सुमन हम्वित करना चाहता हूं, उनकी इस पिर्थियां इस तरह से उसमें मैंने देखी, निश्य द्रूप से मन प्रफुलुत हो गया, कि बाबा साथ ने यहां करके पढ़ाई जी और देश का दर्मान करने में अपना सब को दोनों ने दिया, मैं आप से कहना चाहता हूं, कि आपने देखा होगा, कि हमने जिस तरह से, हमने हर तरह से, हमारे सभाई करमचारियों की जो भट्टी है, कांग्रेश के लोगों ने दे केना करता है, कोई भी चुनाव आए, कांग्रेश के लोगों को देख लेना, चुनाव आएगा कोई ना कोई, इस तरह का सुपा का छोड़ेंगे, इस तरह कि बात करेंगे, जो कभी बो ना पूरा कर सकते ना, उन्होंने कभी पूरा किया, सबसे जैदा, अगर देखा होग जब भी चुनाव आते हैं, जूट और जूरूर की बात करते हैं, कोई ना कोई नहीं अफ़ा भेलाने का काम करते हैं, मैं आपको कहना चाहता हूँ, उन्होंने चुनाव से कितने दिन पहले सभाईी कर्मी की बढ़ती निकाली, उसमें भी किस तरह का ब्यबस्ता की कि बढ आते हो जी निए पाएं, मैं आपको कहना चाहता हूँ, हमने आपके मास्टम से जो आपने बताया, आपके लोगों ने जो हमें सहयोग किया, आपने कहा कि इस तरह से होनी चाहिए, हमने उसी आधार पर सभाई कर्मी की बढ़ती निकाल आज़ा हैं, और मैं कहना चाहता हू मिकाज अन्वों का आदार हमने रखा है और उसके आदार पर रामेदन कर सकते हैं और हम लोट जी के मात्यम से नग्रिय निकाज सपाई करमजाजियों का चेन करने वाले हैं उसमें आप करते हैं होने वाला है इन भठीओं के लिए मैं कहना चाहता हूं कि इसनी बड़ी भठी पहले भी हमारी सरकार ने 2018 में 21,000 पदों की भठी की थी और अभी हम 12,000 पदों की भठी भी हमारी सरकार कर रही है मैं इतना कहना चाहता हूं कि हमेशा भाटपा की सरकार हमेशा सफाई कर्मियों के हिसमे काम करती है हमेशा आपके हिसमे काम करती है हमारी सरकान ने भट्टियों में आपकी मांगों के अनूप संसोतन कर नियमों का संदिकरन भी किया है लाट्री के मादम जो पार दर्शिस्ता तरीके से पार दर्शिस्ते भट्टिया करने का काम भी किया जाएगा जब कि पिछली सरकान ने बटिया मैं क्या किया हमें तो पेपर लिखिये लेकिन इस भी पेपर लिख लिख रही चिया था इसमें भी पेपर लिखे रही चिया हमारे युगाओं के साथ अन्या करने का काम अनों चाहता हूँ हम जड़ने कहते हैं ये सपाई करने की बढ़़ती नहीं आप में देखा होगा हमने साथ हजार बोट किलाज सतुर्ट करमजाणियों की बढ़़ती भी हमारे कैमिने ने निकादी है कि हमने एक साथ नप्य हजार पर्टियों को के बिदे बंजी दिया कोई भी घानी कोई भी मौला एसन्जी ओगा इसमें युबाँ को नोप्री नहीं मिले थी मैं इतना के ना चाहता हूं हम पांच पर्टों में हमने जय सका है कि हम पांच साल में चार लाग बढ़तियां करें हैं और नहीं प्राईबेट हैं और में प्राइबेर ऱड्म में चैनाङ बढ़तिकरेंगे और पूरी बढ़तियां पांच साल में दसारा करेंगे आकारों करेंगें कांद Right से लोग कह रहा है मैंने कंजी का ता आज भी कह रहा हैं वो कलम और डाईरी साथ कोई कहते हैं इसमें कोई अंतर नहीं होता है मैं आप से इसलिए गेना जबता हूं आज मैं सुन्दा था कामरेश के लोगों ती पीची सब रही थी वो कह रहे थे कि मुक्मंतरी बाठ जा रहे हैं एक पैसा दिला है कोई वहां से है कोई बोरी में या कट्टे में परगे आएंगे क्या है आप बचाईए पंद्रा लाग करोड रुपे के हमों यू है आपको दीख नी रहें क्या कितना बड़ा काम हुआ है और अभी जो मीने भागी है यह तो मीने पहले अभी हमारा राटिक राइस्तां को नो बढ़ जाएगा क्यों जिन्ता कर रहे हो आप लिखते जाएए आप की तरह नहीं है कि दिन में कुछ बोलते हो राज में कुछ बोलते हो सुना बात है तो क्या वाज़ा करते हो तो नामने करने के बात क्या वाज़ा करते हो यह देश की जंता जान चुकी है कि आप क्या करत हैं इसलिए आफ को कहां पैंटाया है वो आपको ज्यान में होना चाहिए है कि आपने देखा होगा हमने पहरी बार दो साथ का संब में लगा लुक्ताया है हैं अमने पूरा करेंडर निकालने का काम किया है हमारे युवाफ पढ़ाई करें और हम विश्वाद दलाते हैं मैं आप से सब्सक्राइब करेंगे जिस तरह का होगा क्योंकि हम संसादर के काम करेंगे कोई भी दिक्कत हो सकती है हम संसादर के रूप में काम करेंगे जो भी यहां बच सकता होगी उसको भी पुरा करेंगे यह भी हम आपको निसुन की बश्ता कराएंगे किसी भी तरह की बिमार होगी हम आपको निसुन की बश्ता कराएंगे यह भी हमने कहा है हमारे सपाई करम्चारियों को रियाती दरपर रेड़ो कुलत कराने की बश्ता भी कराएंगी बारत सरकार दोरा कराएंगे जाने वारे स्वक्त सर्वेक्चर में आप सपाई करम्चारियों के सहयोग से हम अच्छा पृद्शन करें इसके लिए भी आप समीसे में सहयोग की अपील करता हूं आपके इस योगदान को प्रदेश बासी कभी नहीं बूलेंगे मैं आप अपना सिवब आगे बनाये रखें ऐसी में आप सभी से उम्मीद करता हूं और मैं आपको विश्वाश दिलाना चाहता हूं कि आपकी सरकार हमेशा आपकी स्थाथ है किसी भी तरह की जिस्ता करने कि आवश सकता नहीं है अंद्में मैं आप से इतना ज़रूर कहना चाहता हूं मेरे भाई और में नों कियाप ने देखा होगा कि हमने जो संकन पत्रकों को बादे किये हैं हम एक एक बादे को पूरा करेगा मैं इतना ही कहना चाहता हूं सबим लोगों से क्यों की हम भी इस देश से प्रतेस के नागरोत होने के नाचना है हमारे राजेस्तान विग्सित राजस्थान भारत बनाना है और हमारा योग्दान हो हर योग्दान हो कि हम्होवें सोच बनानी है मैं आप से इतना ही कहले जाता हूं कि आप लोगों ने जिस करे से स्वागत और सम्माब का नहाद प्रक्रवा नजन स्वागत और सम्माब करता हूं कि आप एक अच्छे नागरी की तरह हम अपने कर्टक को नवाएंगे देश को मजूद बनाएंगे देश को स्वक्स बनाएंगे देश को स्वस्थ बनाएंगे इस आसा और उम्मिन के साथ आप सबी लोगों ने मेरा ये काजिकर नगा कोने में सबी आए जगों को हमारे टाटा वं कि, कालीरन hashaven Nãore गहाँ प्रद्जी में कढ़ा था कि बत्तों की पढ़ाई के लिए अंफ जिंदरा मन करिये मैं आपसे कहना है जाता हूं, आप ऊस्तव नपर वर्माएंगे रातिश्तान सब्कार आपको जमीन अनुप्व्द कराएंगे ये म आउक नबजी महा काफी लंबे समय से मांग चल रही है हमारे वो संत हैं और संत भी ऐसे हैं कि उनका इस्थान जो महारे महाराथी है मुझे को बता रहे थे महाराथी महाराथी में कहना चाता हूं आप निस्थ रही है मैं आज ही लागा वजीव रोट करा दूंगा और आम नवजी महाराथी का मां पैरोर्वा बनाएंगे आप निस्थ रहें जोट बूल करता हूं मैं आप शेंद्र में तना ही कहना चाता हूं वे भाई यह और मेरों कि आप निस्थ रहें आप खुले मंद से राश्ट के दर्माइन को अपनी भूम करने वाएं और कभी कभी लोग ऐसे आजाते हैं जो किसी तरह से बेकाने का काम करते हैं किसी तरह से इस तरह की बात करते हैं उनके वेकाने में नहीं आना हैं उनसे पूछ लेना कि तुमने क्या क्या किया काजी तरह भी बना रहे थे कि हमने कितना कितना किया कवकव आवश्यक्ता हुई है तो बारती संथा पाइंट्री की सरकार अभी सांथ रही हैं आगे भी है किसी तरह की जिंदा नहीं करनी ह आइए हम और आद सब्लकर के इस राजस्तान को बिक्सित राजस्तान मनाएं उत्किरिस राजस्तान मनाएं इस राजस्तान सारु विस्वास के सांब बहुत गोजनवाद जैं जावाद दुवई विधान सबा छेत्रों के उप्चुनाव की तैयारियों को लेकर राजस्तान प्रदेश कॉंग्रिस कमेटी वर्ल रूम जैपूर में प्रदेश कॉडिनेशन कमेटी की बैटक हुई है ये बैटक अखिल भारतिय कॉंग्रिस कमेटी के राजस्तान प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा की अध्यक्षता में प्रदेश कॉडिनेशन कमेटी की बैटक संपन हुई इसमें प्रदेश अध्यक्ष, गोविन सिंग, दोटसरा, नेता प्रतिपक्स, ट्रिकाराम जूली, पूर्विसियम, अश्रो गहलोत और साथी अकिल भारति कॉंग्रिस कमेटी के महा सचेव भवर जितेन सिंग, पूर्विधान सभाध्यक्ष, डॉक्टर सीपी जोशी, ए पूरान साथ विधान सभाध्यक्ष, चेत्रों में बुजर्ग को दिव्यांग मदाताओं के लिए हूम वोटिंग की सुविधा उपलगत रहे, और साथ ही आपको यह विपताते चोलें कि पचाची साल के अधिक आयू की वरिसनागरी को चालेस फीजी से अधिक दिव्यां ही सहे अन अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि पात्र मदाताओं को आविधन के अधार पर हूम वोटिंग के सुविधा उपलगत करवाई जाए लास वोड़े में अतना ही जहते जाते एक नज़र डालते हैं हैडलाइन्स पर तुछ झालेस जाए